Hello dear students, water resources chapter का जो भी मैप आइटम का सिलेबस है वो मैप सीरीज़ में हम कवर कर रहे हैं इस ट्यूटोरियल में। लेकिन ट्यूटोरियल में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको फिर याद दिला दूं कि आपके पास मैप्स ज़रूर होने चाहिए अगर आप इस तरह के ट्यूटोरियल्स देखते हैं तो। और एक बात और, हम जो भी ऑथेंटिक सोर्सेज होते हैं मैप के, हम वहीं से मैप तैयार करते हैं। इसलिए मैप आइटम से रिलेटेड कोई भी हम लोकेशन आपको शो करते हैं, कुछ भी आपको पढ़ाते हैं, बताते हैं, टीच करते हैं, तो लगभग लगभग वो एग्जैक्ट पोजीशन के आसपास ही लोकेशंस होती हैं। इसका हम बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। तो आइए ट्यूटोरियल में आगे बढ़ते हैं। और ये जो चैप्टर है ना वाटर रिसोर्सेज, इस सिलेबस में आपको ये ध्यान रखना है कि इस वाटर रिसोर्सेज का जो बोर्ड एग्जाम में जो भी आपको जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो सिर्फ इसके जो मैप आइटम्स हैं यानी डैम्स जो नीचे दिए गए हैं इन्हें ही आपसे पूछा जाएगा। इस चैप्टर का थ्योरेटिकल पार्ट आपसे बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। मतलब पीरियोडिक टेस्ट में इसे रखा गया है कि जब आपके जो पीरियोडिक टेस्ट होंगे, यूनिट टेस्ट वगैरह होंगे, तो उनमें आपके स्कूल के जो पेपर्स आपके टीचर बनाएंगे तो वो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ सकते हैं जो चैप्टर में टेक्स्ट मैटर दिया गया है। लेकिन एग्जाम में बोर्ड में सिर्फ और सिर्फ मैप आइटम्स आएंगे, इसलिए आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी चाहिए। वैसे तो ये लोकेशन एंड लेवलिंग से रिलेटेड है। लोकेशन का मतलब ये है कि आपको जैसे Salal डैम दे दिया गया तो आप मैप में खुद ही ढूंढिए, उसे कहते हैं लोकेट करना। और जब आप ढूंढ लोगे तो उसे आप लेबल भी करोगे, उसका नाम लिखोगे कि यहाँ पे Salal डैम है। और आइडेंटिफिकेशन हम उसे कहते हैं कि ऑलरेडी आपको मैप में Salal डैम की पोजीशन दी रहेगी, प्लेस दी रहेगी, मतलब ए करके या बी करके कुछ भी दिया रहेगा और आपको बताना होगा कि ये कौन सा डैम है। तो अगर ऑलरेडी लोकेट करके दिया है और आपसे खाली नाम पूछा जाता है तो, तो आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा। अगर कुछ भी नहीं दिया गया, सिर्फ ऐसा लिख दिया जाए और कहा जाए कि अब आप इसे मैप में ढूंढो कहाँ पर है, तो उसे कहते हैं लोकेट करना और लेवल करना। तो चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं और इन सबको लोकेट करने की कोशिश करते हैं एकदम एग्जैक्ट पोजीशन के आसपास। तो ये जो डैम्स हैं ये एट हैं और ये एट डैम्स हमें इस मैप में लोकेट करने हैं। ये इंडिया का पॉलिटिकल मैप है जिसकी आउटलाइन दी गई है। ऐसी मैप आपको मिलेगा एग्जाम में और एक पेन से ही आपको लोकेट करना पड़ेगा, इसलिए मैंने ब्लू कलर में इसको इंक को मैं यहाँ यूज कर रहा हूँ। और आपको सिंबल के जरिए शो करने के लिए कहा जा सकता है, तो आप इनके लिए अल्फ़ाबेट लेटर का यूज़ कर सकते हो। जैसे मान लीजिए अगर हमें Salal डैम शो करना है तो हम इसके लिए एस का यूज़ कर सकते हैं। और ये भी ध्यान रखेंगे किस नदी पर बने हुए हैं ये डैम्स और किस स्टेट में पड़ते हैं। तो देखिए Salal डैम जो है ना, ये बना हुआ है चेनाब नदी पर, ठीक है। और चेनाब नदी जो है वो जम्मू एंड कश्मीर में यहाँ से बहती है। और अगर कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क होगा तो हम उसका भी यूज करेंगे जिससे हम पहचान सकें हमें लोकेट कहाँ करना है। और जैसे मैंने आपको शुरू में बता दिया था कि हम लोकेशन को बहुत ज़्यादा एग्जैक्ट करने की कोशिश करेंगे।
तो वास्तव में चेनाब नदी यहाँ से निकलती है और ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं यहीं आसपास आपको दिखाना है। अब मान लीजिए आपने यहाँ शो कर दिया, यहाँ शो कर दिया, यहाँ भी शो कर दिया, तो नंबर नहीं कटेगा आपका, लेकिन हमें पता तो होना चाहिए कि वास्तव में लोकेशन हमें कहाँ ठीक से शो करनी चाहिए। तो ये जो ऊपर निकला हुआ हिस्सा है यहीं पर आपको लोकेशन आपको शो करनी है ये, और ये हो जाएगा आपका Salal डैम। और ये किस स्टेट में पड़ता है? जम्मू एंड कश्मीर में। किस स्टेट में है? जम्मू एंड कश्मीर में। ये पूरा का पूरा जो स्टेट है जम्मू एंड कश्मीर, अभी ये यूनियन टेरिटरी है लेकिन स्टेट बनी जाएगा। और ऊपर वाला हिस्सा ये भी यूनियन टेरिटरी है, इसे यूनियन टेरिटरी ही रखने का इरादा गवर्नमेंट का है। ये लद्दाख है। तो ये Salal डैम हो गया। और अगर आपको ये कहा जाए कि सिंबल से शो करना है तो आप यहाँ पे एस लिख सकते हो। वो हम जैसे मैं मैप बताता हूँ तो एक बार आपको फिर से मिटाकर दोबारा बताता हूँ जिससे आपकी प्रैक्टिस अच्छे ढंग से हो सके, तो मैं उस वक्त इन्हें इसी तरह लोकेट करूँगा। इसके बाद Bhakra Nangal, देखिए Bhakra Nangal बैन जो है ना वो इसको हम शो कर देते हैं, मान लीजिए बी से हम शो कर देते हैं। और ये है सतलज नदी पर। किस नदी पर बना हुआ है? ये बना है सतलज नदी पर। और ये दो स्टेट में फैला हुआ है, एक तो हिमाचल प्रदेश और दूसरा है पंजाब। तो दो स्टेट में ये है। और ये सतलज रिवर प्रोजेक्ट में ये दो बांध है, भाखरा एक और नंगल। भाखरा जो है हिमाचल प्रदेश में पड़ जाता है और नंगल लोकेटेड है पंजाब में। और जो डैम्स होते हैं उनके अपने रिजर्वायर भी होते हैं, मतलब जैसे आप कह सकते हैं कि जैसे पानी का तालाब होता है तो बहुत बहुत बड़े बड़े विशाल जो पानी का स्टोरेज होता है रिजर्वायर्स। तो मैं कोशिश करूंगा कि उनके भी नाम मैं आपको बताता चलूँ। तो नदी हो गई, स्टेट हो गया, अब हमें लोकेशन, देखिए लोकेशन के लिए बहुत आसान है। ये है हिमाचल प्रदेश और ये है पंजाब। हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बॉर्डर पे आपको शो करना है। अब जैसे मान लीजिए आपने यहाँ शो कर दिया, यहाँ शो कर दिया, यहाँ यहाँ शो कर दिया, तो नंबर नहीं कटेगा, नंबर मिलेगा आपको। लेकिन मेरा काम है कि मैं आपको बताऊं वास्तव में कहाँ शो करना चाहिए। तो देखिए ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये हल्का सा ये पोर्शन यहाँ पे है ना, ये ऐसे आके हल्का सा बेंड होके ऊपर उठा हुआ है, यहीं पर आपको थोड़ा सा दोनों बॉर्डर को टच करते हुए यहाँ पर आपको शो करना है कौन सा डैम, Bhakra Nangal डैम। और ये जो Bhakra Nangal बांध है ना, इसका जो रिजर्वायर है वो काफ़ी बड़ा रिजर्वायर है और जो स्टोरेज कैपेसिटी है लगभग सेकंड नंबर पे है इंडिया में। और ये रिजर्वायर का नाम है जो हिमाचल प्रदेश साइड में पड़ता है वो है गोविंद सागर। मैं यहाँ लिख नहीं रहा हूँ, बस बता दे रहा हूँ मुजबानी आपको, गोविंद सागर रिजर्वायर का नाम है। इसके बाद आते हैं हम Tehri. तो Tehri को हम टी से शो कर देंगे, ठीक है। ये पड़ता है उत्तराखंड में, उत्तराखंड को हम यूटी से शो करते हैं। और ये बना हुआ है जो भगीरथी नदी है वहाँ पे। आप जानते होंगे कि भगीरथी नदी कौन सी है और Tehri डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? Tehri. देखिए आपको पता होगा कि किस प्रकार से जो गंगा नदी है वास्तव में वो ओरिजिनेट ग्लेशियर में नहीं होती है। दो मेन नदियां हैं, जैसे आती है भगीरथी नदी आती है, उसके बाद अलकनंदा आती है, मिलती हैं आपस में, तब जाके गंगा निकलती है। इसमें और भी ट्रिब्यूटरीज आके मिलती हैं, देवप्रयाग, जिस जगह पे ये कन्फ्लुएंस है, ये भगीरथी नदी और अलकनंदा नदी का, यहाँ पे देवप्रयाग से गंगा बन के निकलती है। तो इसी भगीरथी नदी में बना हुआ है ये डैम टेहरी। तो देखिए ये है उत्तराखंड, ये जो आप देख रहे हैं ये है उत्तराखंड। अब इस उत्तराखंड में हम कहाँ शो करें? जनरली आपको आप देखेंगे कि बुक्स वगैरह में या कहीं पे भी कोई यहाँ शो कर रहा है, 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 लेकिन मैं आपको बताता हूँ कहाँ शो करना चाहिए। देखिए ये जो आपको स्पेस दिखाई दे रहा है ना नीचे की तरफ, इसी में, और ये जो आपको ये बेंड दिखाई दे रहा है यहाँ पे, इसकी सीध में यहाँ पे लाके आपको शो करना चाहिए। ये ये हो जाएगा आपका टेहरी डैम। इसके बाद हम आते हैं Ranapratap Sagar. तो Ranapratap Sagar को हम आर से शो कर देते हैं, ठीक है। और Ranapratap Sagar, आप राणा प्रताप का नाम आप जानते ही हैं, तो राजस्थान आपको तुरंत याद आ जाएगा कि हाँ राणा प्रताप राजस्थान। और वैसे भी मैंने बताया कि हम ऐसे उतरेंगे तो मैप में भी उतरेंगे। तो अब हम आएंगे राजस्थान में, लेकिन राजस्थान बहुत बड़ा प्रदेश है, अब देख रहे हैं पूरा का पूरा भारत का सबसे बड़ा स्टेट अभी यही है। तो आपने क्लास नाइन वगैरह में पढ़ा होगा, उसमें चैप्टर भी है कि चंबल नदी भी गुजरती है ऐसे, और इसी पे कुछ बांध बने हुए हैं, जैसे जवाहर डैम है, उसके बाद Ranapratap Sagar डैम है, और फिर जाके गांधी सागर भी है। लेकिन हमें Ranapratap Sagar को लोकेट करना है। ये है आपका चंबल नदी पर, किस स्टेट में है? राजस्थान में। अब आप जब इस Ranapratap Sagar डैम को लोकेशन को पता करेंगे तो आप देखेंगे कि आपने कोई हेल्प बुक वगैरह खरीदी हुई है तो वो यहाँ वहाँ इसको शो कर देते हैं, यहाँ शो कर देंगे, यहाँ शो कर देंगे, यहाँ शो कर देंगे। कोई भी आप रिसोर्स यूज़ करेंगे इस मैप, इस चैप्टर की मैप की प्रैक्टिस करने के लिए, किसी भी मैप की प्रैक्टिस करने के लिए, हम तो भाई ऑथेंटिकेशन बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि वास्तव में कहाँ आपको शो करना है। बहुत ईजी है। ये मैप भी आप देख रहे हैं, हो सकता है आपको जो एग्ज़ाम में मैप मिले तो वहाँ पर और अच्छे ढंग से दिखाया गया हो। ये जो पोर्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, मतलब ऐसे आके ऐसे आके ये जो घूमा हुआ पोर्शन है, यहीं पर अंदर है Ranapratap Sagar डैम। तो आपको यहीं पे शो करना है, ठीक है। ये यहाँ पर, यहीं पे आपको शो करना है। आप यहाँ भी शो कर दोगे, यहाँ भी शो कर दोगे तो नंबर नहीं कटने वाला, बट जो लोकेशन है वो यहाँ पर है, ठीक है। हाँ, फिर नीचे गांधी सागर पड़ जाता है, लेकिन वो पड़ता है मध्य प्रदेश में। इसके पहले जवाहर डैम है। तो ये हो जाएगा आपका Ranapratap Sagar डैम। मैं इसे कहाँ लिखूँ, यहीं पे ऊपर लिख देता हूँ, Ranapratap Sagar डैम। इसके बाद है Sardar Sarovar प्रोजेक्ट। अब चूँकि एस हम ऑलरेडी ले चुके हैं तो हम इसके लिए एस आर का प्रयोग कर लेते हैं। और ये है गुजरात में, और कौन सी नदी पर है? नर्मदा नदी पर।
नर्मदा नदी, और ये है गुजरात में। लेकिन गुजरात तो देखिए पूरा का पूरा गुजरात ही है, हम कहाँ शो करेंगे? तो आपको पता होगा कि नर्मदा नदी यहाँ बहती है, विंध्याचल और जो सतपुड़ा रेंजेस है उनके बीच में। लेकिन डैम हम कैसे लोकेट करेंगे? तो वो बहुत आसान है। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ये मतलब ऐसे आके जो ये पोर्शन आया हुआ है, यहीं पे आपको लोकेट करना है। यहाँ पर आप इसको शो कर दीजिए, ठीक है, ऐसे करके ये हो जाएगा आपका Sardar Sarovar. इसके बाद है Hirakud. Hirakud को हम एच से शो कर देते हैं और ये बना है महानदी पर, महानदी, और ये है उड़ीसा में, ठीक है। आप जानते होंगे कि उड़ीसा यहाँ पर है और ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं ये सब का सब जो मुहाना है, जो डेल्टा जो क्रिएट करती है, महानदी क्रिएट करती है, छत्तीसगढ़ से निकल के और बहती हुई चली आती है। तो अब हम कहाँ शो करेंगे, इसकी लोकेशन भी आपको यहाँ वहाँ काफ़ी ज़्यादा मिलती होगी, तो मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ शो करना है। इसका शो करने का तरीका ये है कि ये जो ऐसे जाके मुड़ा हुआ हिस्सा है, ऐसे आके यहीं पर आपको, और बहुत बीच में नहीं शो करना है। मैंने देखा है कि कई जगह मैप्स में इसको यहाँ शो कर दिया गया, यहाँ शो कर दिया गया। आपको इसी के नज़दीक रखते हुए थोड़ा सा अंदर शो करना है, बहुत अंदर ले जाके शो नहीं करना है। मतलब यहीं पे आप शो कर दीजिए इसको ऐसे, ये हो जाएगा आपका Hirakud. ये जो Hirakud डैम है ना, ये दुनिया का अभी फ़िलहाल इस ट्यूटोरियल को बनाए जाने तक longest dam of the world, दुनिया का सबसे लंबा डैम है ये Hirakud. और अगर हम ऊंचाई की बात करें, मतलब हाइट की बात करें, तो जो हाइट में फ़िलहाल इस ट्यूटोरियल को बनाए जाने तक तो चाइना में है, जिसकी ऊंचाई लगभग 305 मीटर है। जिनपिंग डैम उसको कहा जाता है, जिनपिंग फर्स्ट। लेकिन आने वाले समय में तजाकिस्तान में एक डैम बन रहा है जिसकी जो ऊंचाई है वो लगभग 335 मीटर होगी। तो हो सकता है कि ये ट्यूटोरियल जब काफ़ी बाद में देखे जाएँ तो उस समय चाइना की जगह तजाकिस्तान की जगह होगी। ये जिनपिंग फर्स्ट के नाम से जाना जाता है और ये है Rogun dam, R O G U N. मैं मिटा देता हूँ जिससे कि काफ़ी ज़्यादा मैस क्रिएट ना हो। इसके बाद है Nagarjun Sagar. Nagarjun Sagar को हम लोग एन से शो कर देते हैं, ठीक है। और ये बना है दक्षिण की जो नदी है कृष्णा नदी पर बना हुआ है। लेकिन अब तेलंगाना बनने के बाद इसकी लोकेशन को बताते समय ध्यान रखना पड़ता है कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, मतलब इनमें शो करना पड़ता है इसको। पहले आंध्र प्रदेश का ही हिस्सा था तेलंगाना, तो हम सीधा आंध्र प्रदेश लिख दिया करते थे। एनीवे, मैं इसकी लोकेशन आपको बताता हूँ। वैसे आपको इसे इन दोनों के बॉर्डर पे शो करने का बताया गया होगा, लेकिन इसे तेलंगाना के जो नालगोंडा डिस्ट्रिक्ट है, जिसका बॉर्डर आंध्र प्रदेश से लगता है, या आंध्र प्रदेश है तेलंगाना, तो हमें वहाँ शो करना है। मैं बताता हूँ इसकी लोकेशन आप कहाँ शो करेंगे। ये एक बैंड बना हुआ है और ये एक बैंड बना हुआ है। इसके ऊपर ये ऊपर उठा हुआ जो हिस्सा है इसी हिस्से में आप, बल्कि मैं तो चाहूँगा कि जो बैंड बना हुआ है यहीं पर आप इसे शो कर दें और थोड़ा सा इस बॉर्डर को टच कराते हुए इस टाइप से आप शो करिए ऐसे, क्योंकि हम लोग जो है यहाँ वहाँ किताबों में देख लेते हैं तो हमें लगता है कि वही लोकेशन होगी। तो जो टीचर्स भी अगर इस वीडियो को वॉच कर रहे हो तो वो भी इस चीज़ का ध्यान रखें कि हाँ ये पता होना चाहिए कि बच्चा कितनी एग्जैक्ट लोकेशन आपको शो कर रहा है। आप मार्क्स मत काटिए, लेकिन उसने कितनी तैयारी की उसका अंदाज़ा आपको होना चाहिए। तो ये हो जाएगा Nagarjun Sagar, जो कि बना हुआ है कृष्णा नदी पर, ठीक है। और अब है आखिर में Tungbhadra. तो टी हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं, तो हम इसको यूज करेंगे टी और यू से, ठीक है। और ये बना हुआ है इसी नाम की नदी पर, मतलब Tungbhadra नाम की नदी पे बना हुआ है, और ये है कर्नाटक में, ठीक है। कर्नाटका आप लिख सकते हो, ऐसे लिखते हैं हम लोग कर्नाटका। और ये जो Tungbhadra नदी है ना, कृष्णा नदी की ट्रिब्यूटरी है। आप जानते हैं ये जो डेल्टा बनता है ये कृष्णा नदी ही बनाती है, और इसी की ट्रिब्यूटरी कर्नाटक में है। यह है कर्नाटक। मैं बताता हूँ, इसको लोकेट करना बहुत आसान है। बस ये जो अंदर की तरफ डिप्रेशन बना हुआ है ना, ऐसे गड्ढा टाइप का, इसी को आप एक आइडेंटिफिकेशन मार्क बनाइए और इसके ऊपर थोड़ा सा, मतलब सटा के नहीं, थोड़ा सा दूर आप इसे शो कर सकते हैं इस टाइप से। ये हो जाएगा आपका Tungbhadra डैम, Tungbhadra डैम। और इस डैम का रिजर्वायर भी मैं आपको बता दूं, वो है पंपा सागर। इससे जो रिजर्वायर बना है पंपा सागर। और दक्षिण भारत का, साउथ का ये बहुत ही मतलब सबसे बड़ा मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट आप कह सकते हो। अब मैं इन सबको मिटाकर और सिर्फ ये जो यहाँ पे मैंने बनाए हुए हैं लेटर के सिंबल्स इन डैम्स के सामने, मैं उनका यूज करते हुए जल्दी जल्दी आपको दोबारा लोकेट करके बताता हूँ। सबसे पहले Salal डैम, ठीक। देखिए Salal डैम मैंने आपको क्या बताया था, ये जो निकला हुआ ऊपर हिस्सा है यहीं पे आपको Salal डैम शो कर देना, ठीक है। ये, और यहाँ लिख दिया हमने एस, ये हो गया आपका Salal डैम। इसके बाद है Bhakra Nangal, यानी कि बी, हिमाचल प्रदेश ये रहा, पंजाब ये रहा, इनके बॉर्डर पर। कहाँ मैंने लोकेशन बताई थी आपको? जी हाँ, ये जो डिप्रेशन बना हुआ है यहीं पे आपको थोड़ा सा दोनों के बॉर्डर को टच करते हुए आपको दिखाना है। थोड़ा सा बड़ा बड़ा कर दूँ। इसके बाद है आपका Tehri यानी टी, ये रहा उत्तराखंड। और मैंने बताया था कि इसकी लोकेशंस एग्जैक्ट आपको कहाँ दिखानी है। ये जो डिप्रेशन बना हुआ है इसके बीच में और थोड़ा सा इसके सामने लाकर इस टाइप से यहाँ पर आपको दिखाना है Tehri डैम। यहाँ लिख देंगे हम टी, यहाँ लिख देंगे हम बी।
इसके बाद है Ranapratap Sagar, जी हाँ, राजस्थान में चंबल नदी पर। तो ये रहा राजस्थान। और मैंने आपको कहाँ बताया था, मैंने बताया था कि इसकी सही लोकेशन जो कि बहुत ही ईजी है कि ये जो ऐसे बना हुआ है ना थोड़ा सा, इसका यहाँ पे जो ये बैंड बना हुआ है यहाँ पर अंदर आपको इसको शो कर देना ऐसे करके, ठीक है। यहाँ वहाँ मत शो करिए, जब मैं बता रहा हूँ सही लोकेशन तो उसको यूज़ करिए। और यहाँ पे हम लिखेंगे Ranapratap Sagar के लिए हमने क्या यूज किया है, आर, तो हम यहाँ लिख देंगे आर। इसके बाद है Sardar Sarovar यानी एस आर, यह है गुजरात में, ये गुजरात है, नर्मदा नदी पर बना हुआ है। और इसकी भी पोजीशन मैंने आपको बहुत अच्छे ढंग से बताई थी, आप भूलेंगे नहीं कि ये जो निकला हुआ हिस्सा है यहीं पर आप इसको शो कर दीजिए। ये हो गया आपका Sardar Sarovar, यहाँ लिख देंगे हम एस आर। इसके बाद Hirakud यानी कि एच, Hirakud डैम बना है महानदी पर उड़ीसा में। और इसकी लोकेशन मैंने आपको बताई थी कि ये जो इस तरह से बैंड बना हुआ है नीचे की तरफ आया हुआ है ऐसे करके ऐसे, यहीं पर आपको शो करना है। ये कई जगह मैंने देखा है कि काफ़ी यहाँ ले जाके शो कर दिया गया है, बट उन्होंने रफ लोकेशन शो की हैं, इतनी दूर ये डैम नहीं बना हुआ है। संबलपुर के नज़दीक है ये डैम, आप खुद ही लोकेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिख दें, एच, ये हो जाएगा आपका एच। इसके बाद है Nagarjun Sagar. Nagarjun Sagar कृष्णा नदी पर बना है और ये कृष्णा नदी का डेल्टा है। और पहले आंध्र प्रदेश में पूरा शो होता था, लेकिन अब तेलंगाना बनने के बाद अब ये तेलंगाना डिस्ट्रिक्ट की तरफ हम इसे शो करते हैं नालगोंडा में। तो आप दोनों के बॉर्डर पे आप इसे शो करोगे, कहाँ शो करोगे, ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं इस प्रकार से, ये नालगोंडा डिस्ट्रिक्ट का ही जो बाउंड्री यहाँ लगती है आंध्र प्रदेश से, वहाँ पर, तो आप इसे शो करेंगे यहाँ पर। बल्कि मैं तो कहूँगा कि ये जो पोजीशन बनी हुई है आप यहीं पे इसको शो करिए इस टाइप से, ठीक है। हाँ, और इसके लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, N, N for Nagarjun Sagar. इसके बाद बचा आपका Tungbhadra, एन हो गया, अब बचा टी यू। ये इसी की एक ट्रिब्यूटरी है कर्नाटक में Tungbhadra नदी के नाम से, वहाँ पर ये डैम बना हुआ है। और इसकी लोकेशन क्या है, मैंने बताया था कि जो डिप्रेशन बना हुआ है यहीं पे थोड़ा सा इसको अंदर की तरफ शो करना है आपको, तो आप इसे यहाँ पे शो कर सकते हो इस टाइप से। और इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, टी और यू. ये हमने डैम्स आपके लिए लोकेट कर दिए। और जो मल्टीपर्पज़ डैम्स होते हैं इनके डिफरेंट डिफरेंट पर्पजेज होते हैं, लेकिन इन डैम्स कंट्रोवर्सी भी क्रिएट कर देते हैं। जैसे आपको मैं एक दो कंट्रोवर्सी के बारे में बताता हूँ। जैसे ये जो Tehri डैम है, है ना, इसको लेकर कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई थी। इसी प्रकार से जो Sardar Sarovar प्रोजेक्ट है जो नर्मदा नदी में बना हुआ, इसको लेकर कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई थी। क्योंकि होता क्या है कि जब डैम्स बनते हैं तो काफ़ी दूर में जो वहाँ रहने वाले लोग होते हैं उन्हें डिस्प्लेस कर दिया जाता है, एरिया फ्लडेड हो जाता है, काफ़ी नुकसान भी होता है वहाँ पे। और आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा कि Development of someone may not be the development of, बल्कि it may be the destruction for others. तो डैम्स का कंस्ट्रक्शन अक्सर कंट्रोवर्सी में चला जाता है। लेकिन आप ये भी जानते हैं कि जो डैम्स हैं इन्हें मॉडर्न युग के टेम्पल भी कहा जाता है। किसने कहा था ये, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। और प्लस मैंने दो जगह आपको रिजर्वायर्स बताए हैं। एक तो मैंने आपको बताया कि ये जो सतलज नदी पर बना हुआ है Bhakra Nangal, इसका रिजर्वायर बताया मैंने, बताया गोविंद सागर है। और एक और मैंने आपको बताया, वही मैंने आपको ये बताया कि जो Tungbhadra नदी है, मतलब इस पर जो डैम बना हुआ है, इसका जो है वो है पंपा सागर। ठीक है, knowledge is knowledge, we must have it. Pampa Sagar reservoir है। अब आप बाकी के रिजर्वायर्स का पता करके बताइए कि उनको क्या कहा जाता है। You can tell by writing in comment box. So ये ट्यूटोरियल यहीं खत्म होता है। कोई प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। We will be there to help you. Thank you, keep watching, keep learning.